नमस्कार दोस्तों, CSC VLE help में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में बात करने वाला हूँ, मैं बताने वाला हूँ आपको कि अगर आपने ई-श्रम पोर्टल पे काम किया हुआ है, ई-श्रम पोर्टल के अंतर्गत अपने यहाँ पे आने वाले असंगठित क्षेत्र के लोगों का रजिस्ट्रेशन किया हुआ है और आप ये जानना चाहते हैं कि आपने कितना रजिस्ट्रेशन किया हुआ है, इस महीने आपने कितना रजिस्ट्रेशन किया, पिछले महीने आपने कितना रजिस्ट्रेशन किया, इस वीक में आपने कितना रजिस्ट्रेशन किया या आज आपने कितना रजिस्ट्रेशन किया या बीते हुए कल में आपने कितने रजिस्ट्रेशन किए हुए हैं, तो उसे चेक करने के लिए आप कैसे देखेंगे और साथ ही साथ आपका जो पे आउट आ रहा है ई-श्रम पोर्टल का वो कितना आना चाहिए, सही है कि गलत है, ये कैसे आप जानेंगे, मतलब ई-श्रम पोर्टल में रजिस्ट्रेशन का नंबर आप कैसे चेक करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले मैं बता दूं, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इस रेड बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस बेल के आइकन को भी दबा दे ताकि मैं जो वीडियो लाऊं तो नोटिफिकेशन जाता रहे सीधे आप तक। तब सीधे हम चलते हैं एक वेबसाइट पे जिसका यूआरएल है e shram dot G O V dot in. ठीक है, कुछ ऐसा दिखेगा आपको ये वेबसाइट। ये, अ, यहाँ सीधे आपको डैशबोर्ड पे आना है। ये मेनू के ऑप्शन पे यहाँ पे डैशबोर्ड का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। आपको सिंपल डैशबोर्ड पे क्लिक करना है और थोड़ा सा वेट कर लेना है। ये काफ़ी स्लो है तो टाइम लगेगा वेबसाइट ओपन होने में, इस पोर्टल को ओपन होने में आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। अब करना यही है कि आपको सबसे पहले यहाँ पे मोड ऑफ रजिस्ट्रेशन पे जाना है और जाके यहाँ पे सिर्फ सीएससी सेलेक्ट कर लेनी है। सबसे पहले हम सेलेक्ट ऑल करेंगे, ये पूरा अनसेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद हम यहाँ पे सीएससी पे क्लिक करेंगे तो अपने को वही नंबर दिखाएगा यहाँ पे नीचे जो सिर्फ और सिर्फ सीएससी के द्वारा रजिस्ट्रेशन किया हुआ है। ठीक है, उसके बाद हमें यहाँ पे स्टेट चूज़ कर लेना है। जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं उस स्टेट को आप यहाँ पे चूज़ कर लेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे सेलेक्ट ऑल करेंगे और उसके बाद सेलेक्ट ऑल और उसके बाद स्क्रॉल करके यहाँ पे जो भी आपका स्टेट है आप उसे चूज़ कर लेंगे। फिर हमें यहाँ पे नीचे बाहर क्लिक कर देना है। तो ये जो पूरा फिगर आप देख पा रहे हैं ये इस स्टेट का है और सीएससी के माध्यम से इस स्टेट में जितने भी रजिस्ट्रेशन हुई है वो आपको यहाँ पे दिखाएंगी। अब आपको इसे स्क्रॉल करते हुए थोड़ा सा नीचे चले आना है। ये आपका स्टेट का डेटा यहाँ पे आ गया। अब सिंपल आपको स्टेट पे प्लस साइन पे क्लिक करना है। ये पॉपुलेट होकर पूरा डिस्ट्रिक्ट का लिस्ट यहाँ पे नीचे चला आएगा। आपको जो भी आपके डिस्ट्रिक्ट है उस डिस्ट्रिक्ट को आपको यहाँ से चूज़ कर लेनी है। अब इस डिस्ट्रिक्ट के अंदर में जितने भी सी एस सी I डीज़ हैं सारी आईडी एक एक करके आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। आप इस स्क्रॉल बार के हेल्प से इसे स्क्रॉल करते हुए थोड़ा सा नीचे चले जाएंगे और जो भी आपकी सी एस सी I D है आप उसे सेलेक्ट कर लेंगे।
अब ये जो है यहाँ से आपको जाते हुए चेक कर लेना है और जो भी आपकी आईडी है आपको सिंपल उस आईडी पे एक बार क्लिक करना है। जैसे ही आप उस आईडी पे क्लिक करेंगे एक आईडी यहाँ पे सिलेक्टेड हो जाएगी, हाईलाइटेड रहेगा और बाद बाकी जो भी फील्ड है वो अनसेलेक्ट हो जाएगी, हाईलाइट कम होगा उसका, तो आपको पता चल जाएगा कि आप पर्टिकुलर इसी आईडी का डेटा ऊपर देख रहे हैं और फिर आपको स्क्रॉल करते हुए ऊपर चले आना है। ठीक है, यहाँ पे ये पूरा डेटा आपको दिख रहा है। येस्टरडे रजिस्ट्रेशन मतलब लास्ट डे कितना रजिस्ट्रेशन हुआ है, एक। रजिस्ट्रेशन कंप्लीटेड, टोटल रजिस्ट्रेशन कितना हुआ है, एक हज़ार एक सौ पचहत्तर। ठीक है, अब यहाँ पे डेट का ऑप्शन है, जिस पर्टिकुलर डेट का या मंथ का या वीक का आप देखना चाहते हैं उस वीक का आप यहाँ से आराम से सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, जैसे मान लीजिए आपको नवंबर का देखना है तो आप यहाँ से पहले फर्स्ट नवंबर और यहाँ से जाके आपने लास्ट नवंबर सेलेक्ट कर लिया। अब ये जो पूरा डेटा आप देख पा रहे हैं वो इस पर्टिकुलर डेट रेंज का है। यहाँ पे देखिए टोटल रजिस्ट्रेशन 79, मतलब इस पर्टिकुलर आईडी की इस डेट से इस डेट के अंदर टोटल इतनी रजिस्ट्रेशन हुई है। और लास्ट येस्टरडे रजिस्ट्रेशन मतलब ये लास्ट डेट के पहले वाले डेट का रजिस्ट्रेशन 3 है। ठीक है, तो इसी प्रकार आप अपने आईडी का यहाँ से जाके डायरेक्टली डैशबोर्ड से जाके आप चेक कर सकते हैं कि पर्टिकुलर किस मंथ में, किस वीक में या किस डे में आपके आईडी के अंतर्गत कितना रजिस्ट्रेशन हुआ है और उसके अकॉर्डिंग आपको पे आउट मिल रहा है कि नहीं। तो दोस्तों ये रहा मेरा एक छोटा सा वीडियो जहाँ पे मैंने आप बताया आपको कि ई-श्रम पोर्टल के अंतर्गत रजिस्ट्रेशन होने वाले कस्टमर का डिटेल्स आप, सॉरी नंबर आप कैसे चेक करेंगे कि कितना रजिस्ट्रेशन आपके अंडर में हुआ है। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा और पसंद आएगा तो प्लीज़ से लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक have nice day. जय हिंद, जय भारत।